नमस्कार दोस्तों, मैं प्रिंस सैनी आपका स्वागत करता हूं हमारे चैनल LEARN AND GROW में। आज हम बात करेंगे Conveyor Chains के बारे में और Power Transmitting Chains के बारे में। ये क्या होती हैं और कितने तरह की होती हैं। तो Conveyor Chains की पहले बात करते हैं। जो Conveyor Chains होती हैं ये आपने ज़रूर देखी होंगी इंडस्ट्रीज़ के अंदर। इनका यूज़ किस लिए किया जाता है? सामान को एक जगह से दूसरी जगह पहुंचाने के लिए। मान लीजिए आपने इस तरह से दो रोलर ले रखे हैं और जब ये रोटेट करते हैं तो इनको एक चेन से कनेक्ट किया जाता है। इसको हम बोलते हैं कन्वेयर चेन, जिसके ऊपर सामान को अगर आप रखते हैं तो वो जो है एक जगह से दूसरी जगह शिफ्ट होने लगता है, एक जगह से दूसरी जगह आप उसको पहुंचा सकते हैं। तो ये हमारी Conveyor Chains होती हैं, लगभग ज़्यादातर जो है इंडस्ट्रीज़ के अंदर यूज़ की जाती हैं। जैसे एक तो ये हो गई हमारी हॉरिजॉन्टल टाइप और दूसरी इंक्लिनेशन टाइप भी होती है, यानी कि कुछ एंगल पर होती है और कुछ एंगल पर अगर हमें सामान को पहुंचाना हो, कुछ ऊंचाई पर पहुंचाना हो तो उसके लिए भी इनका यूज़ किया जाता है। तो जो कन्वेयर चेन होती है इनका यूज़ किसके लिए किया जाता है? एलिवेटिंग के लिए या फिर कन्वे करने के लिए जो मटेरियल्स हैं कंटिन्यूअसली कंटिन्यूअसली ये रोटेट करते रहते हैं रोलर और इनके ऊपर से चेन मूव करती रहती है। और जो Conveyor Chains होती हैं मेनली दो तरह की होती हैं। एक होती है डिटैचेबल, जिसको आप हुक जॉइंट टाइप चेन भी बोलते हैं। दूसरी होती है क्लोज्ड जॉइंट टाइप चेन। अब जो पहले टाइप की चेन है यानी कि हुक जॉइंट टाइप चेन जो है, इसके अंदर हमारे पास हुक्स होती हैं इस तरह से, जैसे कि ये जो है ये हुक है यहाँ पर ये, और यहाँ पर ये हुक है। अब देखिए ये एक इस तरह की शेप की होती है और ये जो है इसके अंदर जो है आप उसको फंसा देते हैं दूसरी टाइप के अंदर। जैसे कि मान लीजिए एक हुक है इस तरह से और दूसरी जो है आपने इस तरह से इसके अंदर फंसा दी, ये चीज़ एक हुक है। तो इसी तरह से ये होता है कि ये जो है आप इसके अंदर जो है फंसा देते हैं और ये जो है आ, अगर आप इसको खींचते हैं तो एकदम से टाइट रहती है, निकलती नहीं है। तो एक हुक टाइप की होती है, या आप इसको ऐसे समझ सकते हैं जैसे कि ये है आपके पास और फिर जो है ये है, इस तरह से, इस तरह से समझ सकते हैं कि हुक के अंदर जो है हुक इस तरह से फंसी होती है। तो ये जो होती है हमारे डिटेचेबल टाइप होती है, यानी कि जिसको आप निकाल सकते हैं। तो कभी भी आप इसको अलग करना चाहें या इसके अंदर इसको छोटी करना चाहें या इसको बड़ी करना चाहें तो इस तरह के जॉइंट जो आप जोड़ सकते हैं आसानी से। क्यों? डिटैचेबल टाइप है, डिटैच कर सकते हैं, निकाल सकते हैं इसको, और अगर चाहें तो इसको जो है और भी ऐड कर सकते हैं इस तरह के पार्ट इसके अंदर। तो ये हमारी हुक जॉइंट टाइप चेन आप इसको बोलते हैं। दूसरा होता है क्लोज्ड जॉइंट टाइप चेन। तो इसके जो जॉइंट होते हैं एक तरह से फिक्स रहते हैं इस तरह से। तो क्लोज जॉइंट टाइप चेन होती है जिसके अंदर आप इसको डिटैच नहीं कर सकते बार बार, तो इस तरह से ये फिक्स इसके जॉइंट लगे होते हैं और इस तरह से जो हमने देखा ये वर्क करती है। तो ये Conveyor Chains होती हैं। इसके अलावा जो Power Transmitting Chains होती हैं वो क्या होती हैं? ये चेन हमारी यूज़ की जाती हैं अगर हमें पावर ट्रांसमिट करनी हो। अब मान लीजिए कोई दो शाफ्ट हैं और उनके बीच का जो डिस्टेंस है, सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस है, काफ़ी कम है, तो उनके बीच में आपको पावर को ट्रांसमिट करना है, तो ये वाली चेन्स जो है यूज़ की जाती हैं। सेंटर टू सेंटर डिस्टेंस क्या है शाफ्ट का? मान लीजिए एक शाफ्ट ये है हमारे पास, एक शाफ्ट ये है हमारे पास, एक मान लीजिए इसके ऊपर आप कोई टीथ लगा दीजिए, गियर टीथ, जो गियर्स हैं हमारे वो लगा दीजिए या स्प्रोकेट लगा दीजिए, तो ये एक यहाँ पर लगा दें, इनके बीच में हमने एक चेन यूज कर ली। तो ये जो है यहाँ पर ये सेंटर था, यहाँ पर ये सेंटर था, काफ़ी छोटा डिस्टेंस था इनके बीच में। तो अगर हमें पावर को ट्रांसमिट करना है इस तरह की जगहों में जहाँ पर कम डिस्टेंस हो दोनों शाफ्ट के बीच में, या कहेंगे सेंटर टू सेंटर जो डिस्टेंस है वो कम हो, तो वहाँ पर इस तरह की चेन्स का यूज़ किया जाता है। यानी कि पावर को ट्रांसमिट करने के लिए जो है इन चेन का यूज़ किया जाता है जहाँ पर सेंटर ऑफ शाफ्ट का डिस्टेंस जो है काफ़ी शॉर्ट होता है। अब यहाँ पर जो है एफिशिएंट लुब्रिकेशन प्रोवाइड हमें करना होता है इन तरह की चेन्स के लिए, यानी कि लुब्रिकेशन की भी ज़रूरत पड़ती है और प्रॉपर लुब्रिकेशन होना चाहिए चेन्स के लिए ताकि नॉइस ना हो, स्मूथली वो वर्क कर सकें, वियर टीयर ना हो। तो यहाँ पर जो ये मेनली पावर ट्रांसमिटिंग चेन है, हम तीन तरह की चेन्स की बात करेंगे, एक ब्लॉक चेन, दूसरी बुश रोलर चेन और तीसरी इन्वर्टेड टूथ और साइलेंट चेन भी इसको बोलते हैं, जैसा कि नाम दिखा रहा है कि साइलेंटली ये वर्क करती है। पहली जो है ब्लॉक चेन, चलिए इसकी बात करते हैं। जो ब्लॉक चेन है वो हमारी इस तरह की होती है, इसके अंदर इस तरह के ब्लॉक्स होते हैं, जैसे कि ये देखिए ये ब्लॉक है और इस तरह से ये है और इस तरह से दोनों तरफ से फिक्स है। ये जो है बीच में ये ब्लॉक्स लगे हुए हैं और दोनों तरफ से इसको सपोर्ट दी गई है, तो इस तरह की ये चेन होती है। अब ये जो ब्लॉक चेन है ये पहले यूज की जाती थी जब डेवलपमेंट हो रही थी इन चीज़ों की, पावर ट्रांसमिटिंग करनी है तो इस तरह की चेन जो है डेवलप की गई थी, तो इनका यूज़ किया गया था। तो इनको हम बुश चेन भी बोलते हैं, इनको जो दूसरा नाम दिया गया है। और ये पहले यूज़ होती थी पावर ट्रांसमिशन के लिए, आजकल तो बहुत ही लेटेस्ट चेन्स आ चुकी हैं, तो ये पहले हमारी यूज़ होती थी, अर्लियर टाइम में हमारी यूज़ होती थी। अब ये जब हम यूज़ करते थे तो यहाँ पर नॉइस भी काफ़ी ज़्यादा प्रोड्यूस होती थी। क्यों? क्योंकि अब ये जो चेन है वो हमारी जो स्प्रोकेट टीथ है या गियर टीथ है उनके ऊपर मूव करेगी और जब उनके टीथ से ये कॉन्टैक्ट में आएगी। अब स्प्रोकेट टीथ का क्या मतलब है, जैसे कि मान लीजिए ये इस तरह से हमारा कोई गियर है, उसके ऊपर इस तरह से टीथ होते हैं, जैसे कि ये है कोई भी गियर है या कोई भी स्प्रोकेट है, इस तरह से टीथ होते हैं, तो इन टीथ के ऊपर ये चेन मूव करती है। क्यों? यहाँ पर इस चेन को जो है इसका गैप जो है इसके बीच में फंस जाता है, जैसे साइकिल की चेन आपने देखी होगी तो या मोटरसाइकिल की देखी होगी, तो यहाँ पर जो है इन टीथ के साथ उनका कॉन्टैक्ट होता है, तो यहाँ पर नॉइस प्रोड्यूस होती है। तो इस तरह की जो ब्लॉक चेन होती हैं, तो क्योंकि ये जब अप्रोच करती हैं यानी कि इसके पास आती हैं या इसको लीव करती हैं, तो इसके साथ कॉन्टैक्ट बनता है इन टीथ के साथ चेन का, तो वहाँ पर जो है हमें नॉइस जो है सुनाई देती है, क्योंकि रबिंग होती है वहां पर टीथ और लिंक्स की। तो ये हमारी ब्लॉक चेन होती है और ये हमारी यूज होती है स्मॉल स्पीड के लिए होती थी, यानी कि स्मॉल स्पीड के लिए इसका यूज किया जाता था।
नेक्स्ट है हमारी बुश रोलर चेन, ये भी आपने देखी होगी। इस तरह का हमने ये फिगर लिया है ताकि इसको आसानी से आप समझ सकें। अब यहाँ पर ये जो चेन है आपने देखी भी होगी, जैसे जो मोटरसाइकिल की एक तरह की चेन है वहाँ पर जो है वहाँ से आप इसका मिलान कर सकते हैं। इसके अंदर क्या-क्या होता है। ये हमारी आउटर प्लेट इसके अंदर होती है जिसको पिन लिंक प्लेट हम बोलते हैं। आउटर प्लेट कौन सी है, तो ये वाली जो प्लेट है ये होती है हमारी आउटर प्लेट। तो सबसे आउटर में ये हो गई आउटर प्लेट जिसको पिन लिंक प्लेट बोलेंगे। दूसरी होती है इनर प्लेट जिसको रोलर लिंक प्लेट बोलते हैं। ये जो है हमारी इनर प्लेट होती है जिसको हम रोलर लिंक प्लेट बोल रहे हैं। रोलर लिंक यानी कि ये रोलर को लिंक करने के काम आती है, तो इसलिए ये पिन को लिंक करने के काम आती है आउटर प्लेट। अभी देखेंगे ये रोलर कहाँ पे है, पिन कहाँ पर है। तो यहाँ पर ये हमारी होती है, ये होते हैं रोलर, रोलर जो कि रोल करते हैं। यहाँ पर ये होते हैं हमारे बुश, ये भी एक प्लेट के साथ लगे होते हैं। ये होती है हमारी पिन, ये भी एक प्लेट के साथ लगे होते हैं। यानी कि ये जो हमारी प्लेट है जिसके साथ पिन लगी हुई है, आउटर प्लेट जो है सबसे बाहर रहती है और ये बाहर रहती है, तो इसको लिंक करने के काम आती है, इसलिए इसको पिन लिंक प्लेट बोला। रोलर लिंक प्लेट क्या है, ये रोलर्स को जब हम बुश में डालते हैं तो यहाँ पर इसको लिंक करने के काम आती है, तो इसलिए इसको रोलर लिंक प्लेट बोला। और ये जो है हमारा, ये जो बुश है ये यहाँ पर होलो है, ये पिन के अंदर चला जाता है और रोलर इसके ऊपर आ जाते हैं। इसी यानी कि इसी फॉर्मेशन के अंदर हम इनको अटैच कर देंगे। बस इस तरफ से प्रेस करें, इस तरफ से प्रेस करें, आप समझ जाएंगे कि ये जो है किस तरह की एक, एक कॉम्बिनेशन बनकर एक लिंक बनेगा पूरा। तो यानी कि ये जो है इसके ऊपर, ये जो है इसके ऊपर, ये जो रोलर है इस बुश के ऊपर आएंगे और ये जो बुश है वो इस पिन के अंदर आएंगे, सेट हो जाएंगे और ये एक पूरा एक लिंक बन जाता है। इसी तरह के हम जो है पार्ट यूज करके एक लंबी चेन बना लेते हैं। तो इस तरह से इसके सारे पार्ट्स होते हैं, पिन्स, बुशेज, रोलर, ये सारे। बुशेज का यूज क्यों किया जाता है, ताकि वियर टीयर ना हो, तो इसलिए यूज किया जाता है। और उसके बाद अगर हम इसकी बात करें, काफ़ी स्ट्रॉन्ग चेन होती है और काफ़ी सिंपल भी है और स्ट्रॉन्ग भी है। लिटिल नॉइस यहाँ पर प्रोड्यूस होती है क्योंकि आपने यहाँ पर रोलर भी यूज़ किए हैं और इस तरह के जो बुश हैं वो भी यूज़ किए हैं, बुश के साथ रोलर भी यूज़ किए हैं और लुब्रिकेशन भी यहाँ पर रहता है। तो यहाँ पर कम जो है रबिंग आपको देखने को मिलती है, इसलिए लिटिल नॉइस प्रोड्यूस होती है और लिटिल लुब्रिकेशन की इसको ज़रूरत होती है। कम लुब्रिकेशन के साथ भी ये चेन काम कर सकती है। और जो वियर होता है सरफेसेस का, यानी कि जो रोलर हैं, जैसे कि यहाँ पर जो रोलर है अब तो वो कॉन्टैक्ट में आएंगे, जो कि टीथ होते हैं स्प्रोकेट के या फिर गियर के जो टीथ हैं उसके साथ ये रोलर कॉन्टैक्ट में आते हैं। अब क्या होता है, कई बार लंबे समय तक यूज होने के बाद स्ट्रेचिंग, खिंचाव के कारण जो चेन होती है, जैसे चेन ये है मान लीजिए इस तरह से ये चेन होती है, इनके बीच में स्पेस है और यहाँ पर ये रोलर है, ये रोलर है, ये जो हमने दिखाए हैं ये।
अब मान लीजिए जैसे ही इसके ऊपर खिंचाव पड़ता रहता है तो ये जो है इसकी लेंथ बढ़ जाती है। सीजनली भी आप कह सकते हैं गर्मी के अंदर तो लेंथ जो है स्ट्रेचिंग के कारण और वियर टीयर के कारण लेंथ बढ़ जाती है, जिससे क्या होता है जो स्प्रोकेट के टीथ होते हैं, जैसे मान लीजिए ये स्प्रोकेट के टीथ हैं, इनके बीच में जब ये चेन आती है, ये जो गैप है तो ये बढ़ जाता है, यानी कि ये जो पिच है एक तरह से यहाँ से यहाँ तक ये पिच होती है और ये जो है इंक्रीज हो जाती है। इसके इंक्रीज होने से एक टीथ पर या कुछ जो है फ्यू टीथ्स पर ज़्यादा लोड पड़ जाता है, जिससे कि जो है वियर एंड टीयर जो है ज़्यादा होने लग जाता है। यहाँ पर ये प्रॉब्लम रहती है लॉन्ग रन में वियर टीयर से कि पिच जो है वो बढ़ जाती है, यानी कि चेन की लेंथ इंक्रीज हो जाती है, जिससे कि यहाँ पर आपस के अंदर इनकी जो रबिंग है या कहीं की जो आपस के अंदर जो लोड है वो इंक्रीज हो जाता है। एक कुछ टीथ पे ही ज़्यादा लोड पड़ने लग जाता है, अच्छी तरह से मैशिंग नहीं हो पाती यहाँ पर इस गैप की और जो स्प्रोकेट के टीथ होती हैं उनकी, तो वहाँ पर वियर और टीयर ज़्यादा होता है। तो ये हमें मेंटेनेंस के अंदर यहाँ पर ये ध्यान देना होता है। नेक्स्ट तरह की चेन होती है हमारी इन्वर्टेड टूथ और साइलेंट चेन हम इसको बोलते हैं। अब इसी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए जो हमने अभी देखी कि जैसे ही लेंथ बढ़ेगी, यानी कि जैसे ही सीजनली लगा लीजिए या लॉन्ग रन में लगा लीजिए, जैसे ही ये पिच बढ़ती है हमारी, ये पिच जो है इंक्रीज होती है, ये यहाँ से यहाँ लगा लीजिए, यहाँ यहाँ से यहाँ लगा लीजिए, तो यहाँ पर इन्वर्टेड टूथ यूज किए गए हैं। देखिए कुछ टेपर के अंदर इस तरह से यूज किए गए हैं कि अगर थोड़ी बहुत पिच जो है इंक्रीज होती भी है तो जो हमारा स्प्रोकेट के टीथ हैं तो और जो ये हैं इसके चेन के जो हमारे ये टीथ हैं, तो ये जो है आपस के अंदर वो थोड़ा बहुत कंपनसेट कर पाएँ और उनका जो है अगर इंक्रीज होती भी है थोड़ी बहुत लेंथ तो उसको ये कंपनसेट कर लें और वियर टीयर ना हो और जो हमारा लोड है एक टीथ पे या कुछ टीथ पर ही ना पड़े, वो कंटिन्यूअसली जो है डिस्ट्रीब्यूट होता रहे। तो उसी प्रॉब्लम को सोल्व करने के लिए इन्वर्टेड टूथ और साइलेंट चेन जो है वो डेवलप की गई थी, ताकि जो है एलोंगेशन की प्रॉब्लम से छुटकारा हम पा सकें। तो ये एलिमिनेट करता है जो इफेक्ट होते हैं स्ट्रेचिंग के कारण, यानी कि इसकी खिंचाव के कारण, इसके पिच का जो बढ़ जाने के कारण, इंक्रीज हो जाने के कारण, तो उसको एलिमिनेट करता है। ऑटोमेटिकली करेक्ट कर लेता है स्मॉल चेंज को, तो क्योंकि यहाँ पर ये टेपर टाइप में है इसलिए इनको इन्वर्टेड टीथ भी बोला गया है। तो यहाँ पर स्मॉल चेंज जो है ये अपने आप ही करेक्ट कर लेते हैं उसको। तो यहाँ पर कोई भी रिलेटिव स्लाइडिंग नहीं आपको देखने को मिलती जो हमारे इन्वर्टेड टीथ होते हैं या फिर जो स्प्रोकेट व्हील के टीथ होते हैं उनके बीच में, तो इसलिए काफ़ी क्वाइटली ये काम करती है, काफ़ी स्मूथली ये काम करती है। तो ये होती है हमारी इन्वर्टेड टूथ और साइलेंट चेन। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और इसी तरह की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल LEARN AND GROW पे हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। धन्यवाद।